यदि आपके पास कलकत्ता या हैदराबाद का coin है तो यह रेयर और स्केयर्स coin की कैटेगरी में आते हैं। किसी सिक्के का फ्रंट और किसी सिक्के का बैक, ये दोनों आपस में जब मिल जाते हैं तो वो coin mule coin हो जाता है। अमित कुमार जी 1991 में एक रुपए के सिक्के देश की चारों मिनटों द्वारा जारी किए गए थे। one quarter anna India और मिंटिंग ईयर दिया होता था। कार्विंग किए हुए यह सिक्के बहुत ही सुंदर लगते हैं। जैसा कि आपको पता है, हम आपको बताते हैं कि जो भी सिक्के कम छपते हैं, कम ढलते हैं, उन सिक्कों की वैल्यू ज़्यादा होती है। सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है Raj Gyanee और आप देख रहे हैं देश का सबसे भरोसेमंद, विश्वसनीय, सच्चाई और ईमानदारी में नंबर एक, विश्व भर में ख्याति प्राप्त Thecurrencypedia. एक बार फिर से दिल से स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी करेंसी की दुनिया Thecurrencypedia पर। दोस्तों, आज का यह वीडियो है ask T C P 98। दोस्तों, आज के इस वीडियो में पिछले दिनों आप ही के द्वारा पूछे गए ढेर सारे सवालों में से लॉटरी द्वारा चुने गए कुछ सवालों के जवाब देंगे, तो बने रहें हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। और यदि आपने भी पिछले दिनों हमसे कोई सवाल पूछा हो तो हो सकता है आपको आपके सवाल का जवाब इस वीडियो में मिल जाए। आइए शुरू करते हैं। लॉटरी द्वारा सबसे पहला सवाल निकल कर आया है छत्तीसगढ़ बिलासपुर से रवि कुमार का। ये लिखते हैं, नमस्कार सर जी, मेरा नाम रवि कुमार है और मैं छत्तीसगढ़ बिलासपुर से हूँ। मैं आपसे नया जुड़ा हूँ, मुझे तीन महीने हो गए हैं। सर, मैंने पिछले वीडियो में पूछा था कि Dandi March वाला 50 पैसे coin की वैल्यू शायद आपने शामिल नहीं किया था, अगर अब शामिल हो जाए तो बताइएगा, अगर कुछ गलती हो गया हो पूछने में तो माफ़ कीजिएगा। रवि कुमार जी और बाकी सभी भी जो सवाल पूछते हैं उन सबको एक बार पुनः मैं बता दूं कि हमारे यहाँ का जो सिस्टम है वो ऐसा है कि जब आप सवाल पूछते हैं तो आप पूरा सवाल लिखा करें। हैशटैग आस्क टी सी पी, आपका नाम, आपके शहर का नाम और पूरा सवाल। जब आप ऐसा लिखेंगे तो वो सवाल लॉटरी में शामिल होता है। फिर लॉटरी द्वारा चयनित किए गए कुछ सवालों का जवाब हम आपको देते हैं हमारे अगले आस्क टीसीपी में।
रवि कुमार जी, ऐसा नहीं है कि पिछली बार आपने कुछ गलत लिख दिया था या कुछ गलती हो गई थी या हम आपसे नाराज़ हैं। हम कभी किसी से नाराज़ नहीं होते हैं, हमारा प्रयास यही रहता है। पर मानव है, कभी-कभी मन दुख जाता है तो नाराज़ भी हो जाते हैं, और जब हम नाराज़ होते हैं तो बहुत बुरी तरह नाराज़ होते हैं। <laughs> जिनसे हम नाराज़ हैं उनको पता होगा। तो आपसे हम नाराज़ नहीं हैं और न कभी होंगे। आप हमारे परिवार के बहुत ही प्यारे सदस्य हैं। और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जो भी सवाल आप पूछते हैं, कई बार ऐसा होता है कि आपका नाम ना आए, लेकिन आपके मन में जो सवाल चल रहा है उस सवाल का जवाब तो आपको मिल जाता है, लेकिन उसके बाद भी नहीं मिलता है तो बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप ज़रूर लिखा करें अपना सवाल। आपने जो 50 पैसे Dandi March के बारे में पूछा है उसके बारे में बता दें हम कि 50 पैसा जो Dandi March का एफएसएस में सिक्का जारी किया गया था, यह देश की चारों मिनटों द्वारा जारी किया गया था। 50 पैसे के ऐसे सिक्के फेरेटिक स्टेनलेस स्टील की धातु में जारी किए गए थे। इनका वजन होता था 3.79 ग्राम, साइज 22 mm और शेप सर्कुलर। यह बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा इन चारों मिनटों द्वारा जारी किए गए थे। बॉम्बे और नोएडा के यह सिक्के कॉमन coin की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन यदि आपके पास कलकत्ता या हैदराबाद का coin है तो यह रेयर और स्केयर्स coin की कैटेगरी में आते हैं। कलकत्ता के सिक्के में किसी तरह का कोई मिंट मार्क नहीं होता है, लेकिन हैदराबाद के सिक्के में स्टार मिंट मार्क होता है और बॉम्बे में डायमंड और नोएडा में डॉट। तो यदि आपके पास फेरेटिक स्टेनलेस स्टील के 50 पैसे के ऐसे सिक्के हैं तो ऐसे कलकत्ता और हैदराबाद वाले सिक्कों की वर्तमान मार्केट प्राइस चल रही है पच्चीस रुपये से तीन सौ रुपये तक। लॉटरी द्वारा अगला सवाल निकल कर आया है mule coin के बारे में। गुजरात से इम्तियाज जी लिखते हैं, फाइव रुपीज़ डेफिनेटिव 2014 मुंबई मिंट mule coin का क्या प्राइस होगा? इम्तियाज जी, आपको तो पता है mule coin क्या होता है, लेकिन बहुत से ऐसे लोग होंगे, हमारे परिवार के ऐसे सदस्य होंगे जिन्हें नहीं पता होगा कि mule coin क्या होता है। mule coin मतलब अगर एकदम सिंपल भाषा में कहूँ तो गधा और घोड़ा दो चीज़ होती है, लेकिन एक खच्चर होता है। जो गधे और घोड़े का मिश्रण होता है उसे खच्चर कहा जाता है। तो mule coin मतलब खच्चर। किसी सिक्के का फ्रंट और किसी सिक्के का बैक, ये दोनों आपस में जब मिल जाते हैं तो वो coin mule coin हो जाता है। या फिर डाई चेंज हो जाए पूरी की पूरी, जैसे लाल बहादुर शास्त्री के coin में हुआ है। लाल बहादुर शास्त्री फाइव रुपये वाला coin जो कॉपर निकल वाले coin की डाई थी वह एफएसएस वाले coin बनाने में यूज हो गई है, तो वह coin भी mule coin की कैटेगरी में आता है। तो जो mule coin होते हैं वो डिपेंड करते हैं कि किस तरीके के हैं, कौन से सन के हैं, क्या वेराइटी है उसमें। लेकिन आमतौर पर डेफिनेटिव coin 2014 जो आपने बताया है, ऐसे एक सिक्के की कीमत लगभग सौ रुपये होना चाहिए।
लॉटरी द्वारा अगला सवाल निकल कर आया है सहारनपुर यूपी से अमित कुमार जी का। ये जानना चाहते हैं one rupees nineteen ninety one Hyderabad coin की वैल्यू। अमित कुमार जी 1991 में एक रुपए के सिक्के देश की चारों मिनटों द्वारा जारी किए गए थे। 1991 का सिर्फ नोएडा मिंट वाला सिक्का जो है वो वैल्यूएबल होता है, बाकी बॉम्बे, कलकत्ता और हैदराबाद इन तीनों मिनटों द्वारा जारी किए गए सिक्के कॉमन coin की कैटेगरी में आते हैं और इनका वर्तमान भाव तीन रुपए से पाँच रुपए तक चल रहा है। लॉटरी द्वारा अगला सवाल निकल कर आया है मथुरा से विशाल कुमार जी का। ये जानना चाहते हैं one quarter anna 1928 coin की प्राइस। विशाल जी, 1928 one quarter anna copper की धातु में बनाया जाता था। इनका वजन होता था 4.85 ग्राम, साइज होता था 25.30 mm से 25.50 mm का, शेप सर्कुलर और जॉर्ज फिफ्थ की पोर्ट्रेट सिक्के के फ्रंट में दी रहती थी और बैक साइड में one quarter anna India और मिंटिंग ईयर दिया होता था। कार्विंग किए हुए यह सिक्के बहुत ही सुंदर लगते हैं और 1928 में यह सिक्के बॉम्बे और कलकत्ता दोनों मिनटों द्वारा जारी किए गए थे और ऐसे एक सिक्के की वर्तमान प्राइस बीस रुपए से दो सौ रुपये तक चल रही है।
आप जानना चाहते हैं अपने सिक्कों की सही कीमत या फिर बेचना चाहते हैं, सीधे मुझसे बात करें फोन पर या फिर video calling. Talk to Rajgyani link पर क्लिक करें और बुक करें अपना कॉल अभी। और हाँ, फ्रॉड लोगों से सावधान। मेरी फोटो या thecurrencypedia से मिलते जुलते नाम वाले फेक चैनल और Facebook Page वालों से सावधान रहें, बच कर रहें।
और इस वीडियो का आखिरी सवाल निकल कर आया है दो रुपए के सिक्के के बारे में। दो रुपया 1998 हैदराबाद मिंट। यह सवाल पूछा है मुस्तकिन गाजी जी ने वेस्ट बंगाल कलकत्ता से। मुस्तकिन गाजी जी, दो रुपए का सिक्का 1998 का थोड़ा खास सिक्का है। नॉर्मली जो भी दो रुपए के सिक्के या एक रुपए के सिक्के या किसी भी डिनोमिनेशन के सिक्के छपते हैं वो देश की चारों मिनटों द्वारा या तीन मिनट, दो मिनट या कुछ सिक्के तो एक मिनट ने भी जारी किए हैं, लेकिन 1998 का दो रुपए का यह सिक्का देश की चार मिनट के अलावा विदेशों की दो मिनटों में भी जारी किए गए हैं। तो यह सिक्के ढाले गए हैं छः मिनट में। जैसा कि आपको पता है, हम आपको बताते हैं कि जो भी सिक्के कम छपते हैं, कम ढलते हैं, उन सिक्कों की वैल्यू ज़्यादा होती है और यह अपने आप में एक अपवाद है जो छः मिनटों में जारी हुआ है। तो आप समझ जाइए जो सिक्के छः मिनटों में जारी हुए हैं उनकी क्या कीमत होगी। सभी मिनटों द्वारा जारी किए गए यह सिक्के कॉमन coin की कैटेगरी में आते हैं।
और 1998 के दो रुपए के जो सिक्के जारी किए गए थे वह बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा, साउथ अफ्रीका और सियोल, इन छह ही मिनटों द्वारा जारी किए गए थे। इनका वजन था 6 ग्राम और साइज थी 26 एम एम। इस डिजाइन के सिक्के 1992 से 2004 तक जारी किए गए थे। वैसे तो हर सिक्का कॉमन coin की कैटेगरी में आता है, लेकिन बॉम्बे और हैदराबाद वाले सिक्कों की वैल्यू थोड़ी ज़्यादा है। जहां बाकी चारों मिनटों द्वारा जारी किए गए सिक्के की कीमत है लगभग 5 से 7 रुपए, वहीं बॉम्बे और हैदराबाद द्वारा जारी किए गए ऐसे सिक्कों की कीमत है 10 से 30 रुपए तक। तो हमें आशा है आपको आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। यदि आपने यह वीडियो पूरा देखा होगा तो बहुत से ऐसे व्यक्ति भी होंगे जिनके मन में ऐसे ही सवाल चल रहे होंगे, उनको भी उनके सवालों के जवाब मिल गए। और यदि आपने वीडियो पूरा देखा और पुराने वीडियो भी आप देख चुके हैं, उसके बावजूद भी आपके मन में कोई नया सवाल है, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप ज़रूर लिख भेजें हमें आपका सवाल। हैशटैग आस्क टी सी पी, आपका नाम, आपके शहर का नाम और पूरा सवाल। हम कोशिश करेंगे आपको आपके सवाल का जवाब देने का हमारे अगले आस्क टी सी पी में। आज के लिए बस इतना ही। बहुत ही जल्द हम फिर मिलते हैं एक नए रोचक, अद्भुत और ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, आपके अपनों के लिए, हमारे लिए, देश के लिए और दुनिया के लिए। और हाँ, मुस्कुराते रहिएगा, क्योंकि आप कैमरे की नज़र में हैं और ईश्वर आपको देख रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।